नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेट मी नोट 9 प्रो पर कॉल वेटिंग प्रॉब्लम सॉल्फ कैसे कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको कॉल वेटिंग का प्रॉब्लम में आ रहा है तो इस वीडियो को आप जरूर देखे यहाँ पर जो मैं आपको सॉलूशन बताने वाला वो एकुरेट सॉलूशन है ठीक है उससे आपको कोई डिकट कोई इशू नहीं होगा कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगा और दोस्तों आपका जो भी प्रॉब्लम है कोल वेटिंग के रिगार्डिंग पर वो भी फिक्स हो जाएगा पहले हम कुछ सॉलूशन करेंगे उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर लिक करें यहीं आप उनलाइन पेसा का माना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप में ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आज किस वीडियो को शूरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आपको करना किया होगा आपको एक सॉलूशन कर लेना है ठीक है उसके बाद ही दोस्तों यहाँ पर हम सेटिंग करेंगे तो आप दोस्तों सबसे पहले तो जाए अपनी डिवाइस पर एक बार नेट्रों सेटिंग को हो जाएगा ठीक है अभी नीचे आप जाएए एक्स पर उसके बाद बास पर पर घनी के बार्फ ऑब सकते अभी कर सकते या फिर बात में तो इसके जो सौफ़र अबिए हमने जो solution क्या clear data वगरा उसके बार device को एक बार restart करें अपने setting पर जाए ठीक है I mean आपके call setting तो पहले तो आपको dialer पर जाना होगा tree lines पर click करना है setting पर जाना है और आपका call setting यहाँ पर है उसके बार call waiting पर जाए call waiting पर जाके दोस्तों आपका जो call waiting service से उसको enable कर दें अगर enable नहीं है तो enable करें इनेवल है तो एक बार burn करके इसको on कर दें ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों चेक करें आपका problem solve हो चुका होगा by any chance ठीक है by any chance अगर problem solve नहीं होते तो क्या करें तो अभी दोस्तों time आगया है software update करने का ठीक है अभी last में आप software update करना चाहते हैं तो आप वो कर सकते हैं तो जैसे update करोगे problem solve हो जाएगा तो बस इतना solution काफी है इस problem को solve करने के लिए उमीड करते है वीडियो पसने होगा आ आते हैं तो आप हमें दोस्तों comment section पर भी बता सकते हैं ठीक है और आपका कुछ detail समय दे दीजिए problems किस तरीके से आ रहा है तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही thanks for watching